शिक्षार्थी जीवन की सभी महत्वपूर्ण खबरों में आप सभी का स्वागत है। दैनिक रोजगार समाचार आज की अपडेट आज है 29 मई 2022। बिल्कुल वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जुलाई में होगी पीजी की प्रवेश परीक्षा, एनसीआर के 10,000 पदों पर संकट, बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 1400 से अधिक केंद्र बनाए गए। तो चलिए पूरी डिटेल्स में जानकारी लेते हैं, फुल डिटेल्स में आपके आपके जीवन के लिए जो भी महत्वपूर्ण खबरें हैं आज के इस वीडियो में। तो नमस्कार, मेरा नाम है BHEEMA CHITRA और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा channel BHEEMA CHITRA YouTube channel. तो वीडियो को शुरू करते हैं मित्र। अगर वीडियो में न्यूज़ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो चैनल के साथ न्यूज़ के साथ बने रहें। तो वीडियो को दे शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहली खबर ये रही आपके स्क्रीन पर। परिणाम से पहले यूपी बोर्ड के परीक्षार्थियों से होने लगी वसूली। झारखंड छत्तीसगढ़ के निकले नंबर और बोर्ड के जो कर्मचारी हैं बना देते हैं झांसा देकर। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिपोर्ट्स में है कि जो परिणाम से पहले यूपी बोर्ड के परीक्षार्थियों से होने लगी वसूली। किस लिए वसूली होने लगी, ये पूरे पेपर में न्यूज़ है, आप स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर है कि प्रदेश के अशासकीय महाविद्यालयों को मिले 208 असिस्टेंट प्रोफेसर, जिसमें भूगोल और मनोविज्ञान के विषय के अंतिम चयन परिणाम घोषित किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं 208 नए असिस्टेंट प्रोफेसर मिल गए हैं उत्तर प्रदेश के उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और ये रहे आपके स्क्रीन पर। एनसीआर के 10,000 पदों पर संकट, यानी कि आला अफसरों के मुताबिक रेलवे में ऐसे कई पद हैं जिनका उपयोग ही नहीं, बोर्ड को 31 मई तक भेजे जानी थी। नॉन सेफ्टी कैटेगरी के विभिन्न पदों की सूची। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एनसीआर के 10,000 पदों पर संकट है। प्रयागराज संवाददाता की रिपोर्ट है कि उत्तर प्रदेश मध्य रेलवे एनसीआर जोन में आने वाले दिनों में जो नॉन सेफ्टी कैटेगरी के 10,000 से ज़्यादा पदों पर सरेंडर किया जा सकता है। प्रयागराज, झांसी एवं आगरा मंडल में जो भी पद सरेंडर किए जाने हैं उसकी मुख्यालय स्तर पर सूची बनाए जाने के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तो हालांकि ये सारी रिपोर्ट्स हैं, आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ जो आपके स्क्रीन पर। नेक्स्ट खबर है कि सेना में दो साल बाद नई शिक्षा नीति की भर्ती की तैयारी, जवानों का कार्यकाल छः महीने के प्रशिक्षण समेत हो सकता है कुल चार वर्ष का। यानी कि नई दिल्ली की रिपोर्ट्स है, कोरोना के कारण पिछले दो साल से बंद सेना की भर्ती फिर से शुरू करने की तैयारी की जा रही है। हालांकि इस बार एक नई नीति के तहत भर्ती की जानी है, जिसमें इस नीति के तहत अधिकारियों के नीचे पदों पर जो अल्प अवधि के शॉर्ट सर्विस के लिए सैनिक हैं उन सभी की भर्ती के लिए नीति नई तैयार की गई है। यहाँ पर सारी रिपोर्ट्स देख सकते हैं कि कैसे क्या होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ और नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर।
फ़ोन पर दे रहे हैं परीक्षा पास कराने का झांसा। एफआईआर यानी कि यूपी बोर्ड साइबर ठग परीक्षार्थियों को बताते हुए वही कर रहे हैं कॉपी की जांच, फिर की जाती है पैसे की डिमांड। यहाँ पर सारी खबरें आप देख सकते हैं, हालाँकि ये खबर आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी। नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर ये रही। हर स्कूल को मिलेंगे कंप्यूटर और प्रोजेक्टर। प्रदेश में संचालित होगी उत्कृष्ट योजना और विश्व बैंक देगा 500 मिलियन का डॉलर। यानी कि जो स्कूल है, स्कूल में कंप्यूटर और प्रोजेक्टर की व्यवस्था होंगे। प्रदेश के शिक्षा क्षेत्र में सुधार किए जाने के लिए विश्व बैंक की सहायता उत्कृष्ट है और इस योजना में प्रोजेक्टर और कंप्यूटर की व्यवस्था की जाएगी। नेक्स्ट खबर की तरफ बढ़े तो नेक्स्ट खबर आपके स्क्रीन पर ये रही। जुलाई में होगी पीजी की प्रवेश परीक्षा और मंगलवार तक तय हो जाएगा एजेंसी के नाम पर और इसके बाद होंगे आवेदन। यानी कि प्रयागराज की रिपोर्ट है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं जो संगठक महाविद्यालयों में परास्नातक के प्रवेश परीक्षा जुलाई के तीसरे हफ्ता में, यानी कि कह सकते हैं तीसरे सप्ताह में आयोजित की जाएंगी और इसके लिए जून के पहले सप्ताह से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। परीक्षा के लिए एजेंसी ने 31 मई का निर्णय लिया है। ये सारी खबर, ये सारे जो न्यूज़ इन्फॉर्मेशन है आपके स्क्रीन पर दिख रही होगी। संयुक्त शोध परीक्षा की जो दिनांक है वो आज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ जो आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर अगर बात करें ई कॉमर्स वेबसाइटों पर जो फर्जी समीक्षाएं होती हैं उन्हें रोकने के लिए तैयार होगा निगरानी तंत्र। ग्राहकों को गुमराह नहीं करेंगी कंपनियां विभिन्न वेबसाइटों से या फिर ACSI के साथ मंथन से। ये सारी सिस्टम यहाँ पर तैयार की जा रही हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ, सो आपके स्क्रीन पर ये रही। बीएड प्रवेश परीक्षा के लिए 1400 से अधिक केंद्र बनाए गए हैं और यहाँ पर रुहेलखंड विश्वविद्यालय मंगलवार को तय कर देगा परीक्षा केंद्र। अमर उजाला ब्यूरो की रिपोर्ट्स है कि रुहेलखंड विश्वविद्यालय बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने की तैयारी में जुटा है। इस बार जो परीक्षा के लिए 1400 से अधिक केंद्र बनाने की कवायद शुरू कर दी गई है। वहीं पर अगर हम बात करें नेक्स्ट खबर की जो आपके लिए ये स्क्रीन पर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं AEES में आवेदन के लिए आपको 205 पद दिख रहे हैं, जिसमें फाइनली आपके डेट्स जो हैं वो 12 जून तक है, जिसमें आपकी ये ऑफिशियली वेबसाइट है और फाइनली आवेदन शुल्क आपके सात सौ पचास रुपये है। UPPCL के 12 पद हैं। फाइनली इसको अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो ये आपकी ऑफिशियली वेबसाइट है और ये आपका रुपया है, यहाँ पर देख सकते हैं 14 जून 2022 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। HPSSC में 1508 पद हैं, जिसमें वेटनरी के, फार्मासिस्ट के, कलर के विभिन्न पद हैं और यहाँ पर आपकी ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही है। फाइनली आपके सौ रुपये के शुल्क लगेंगे, नहीं शुल्क नहीं, ये सौ अंक निर्धारित होंगे और आप कर सकते हैं। तो ये सारे जानकारी थी, आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। फाइनली कल की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें ताकि अगली अपडेट आप देख पाएँ। तो बस आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं कल की वीडियो में।